यूपी हो चाहे असम हो देश भाजवा की सामप्रताईक राजनीती के और सहर नहीं करेगी। यूपी में आज कावर यात्रियों को सुविधा देनी के लिए वहां की सरकार कहती है कि दुकान के मालिक अपने अपने नाम बोर्ड पे लगाएं। ये किस प्रकार का समाज तैयार करना चाते हैं। हम सब क्या नाम के अधार पर हम निर्ने लेंगे। भारत में हमारे नाम से हमारी जात का पता चलता है। हमारे नाम से हमारे धर्म का पता चलता है। हमारे नाम से हम किस ट्राइब से आते हैं किस जंजाती से आते हैं उसका जानकारी पता चलता है तो भाजपा ऐसा समाज बनाना चाहती है कि जात के अधार पर धर्म के अधार पर जंजाती के अधार पर हम किसी दुकान के पास जाएंगे या नहीं जाएंगे क्या इस प्रकार के समाज में एकता रह सकती है क्या इस प्रकार के समाज में शांती रह सकती है क्या इस प्रकार के समाज में भाईचारा रह सकता है क्या ये डॉक्टर बाबा साब अमबेद करके समिधान के अनुसार है और इसलिए चाहे वो कावर्यात्रा का राजनेतिक उद्देश्य हो या यहाँ पे असम में जो कर रहे हैं लोग इसको पसंद नहीं कर रहे लोगों ने प्रधान मंतरी मोदी जी को मंगल सुत्र और भैंस की राजनेति करने के लिए पहले ही जवाब दे दिया है और वो ही यह गलत है और जो अपचारिक स्टेटमेंट होता है हमारे स्पोक्सपर्सन का वो आ चुका है लिकिन जो आप मुझसे पूछी रहे हैं तो मैं इतना जरूर कहता हूं कि चाहे वो कोई समाजी काम हो या कोई मधभी काम हो मधभी यात्राएं निकलती हैं हर मधभ के लोग अ खटे होते हैं तो हमारी जो सबिता है हमारे देश की जो सबिता है वो यही रही है कि हम लोग बढ़ चड़के एक दूसरे के ऐसे मौके पर एक दूसरे का की मदद करें उनके साथ उनके साथ हिस्सा लें और उनके साथ पुरा से योग दें यह हमारी सबिता है और इस सबित ऐसी यात्रा पे निकलेंगे कावर यात्रा पे निकलेंगे तो हम किसी और मख़ब के किसी व्यक्ति के घर ना बैठ सकते हैं ना खाना खा सकते हैं अगर मानिये कोई गर्मी का मौसम है लोग पानी पिलाने के प्लिए प्याव बनाते हैं तो वो भी ये पूच के बनाएं कि हमारा मघभmeg कुछ और है और हम आपके मघभ के लोगों की मदद कर रहे हैं तो वो क्या हमको अलाओ है कि नहीं अलाओ है वो ऐसा पूचें तो हम भारत की सबिता को ठेस्ट पहुचा रहे हैं बहुत बड़ी ठेस मुचा रहे हैं तब भी मैं ये कहता हूँ कि अगर इसकी जरुवत समझी गई तो बताएं कि उसकी जरुवत क्यों समझी गई ये बताएं तो कम से कम और ये कहें कि कुछ काम ऐसे हैं जिसमें हम आप लोगों की शिरकत नहीं चाहते हैं देखे राज सरकार का मामला है राज सरकार कोई भी निकालता है बिग्यप्ती या कानून बनाता है तातकालिक किसी चीज को तो सभी को मानना चाहिए अब ये समिच्छा का विशे होगा अगर समिच्छा होगी तो राज सरकार जैसा उचित समझेगा वह ऐसा करेगा मुझे लगता है कि मनमोहन सिंग किस पार्टी के प्रधान मंत्री थे उनके आदेश क्या था मैं संतोष जी से कहूंगा एक जर्नलिस्ट का ये ट्वीट है और उन दिनों का निकाल करके देख ले ओडर ये ओडर देख ले उन्होंने भी लिखा है कि डिस्प्ले करना चाहिए ये कानून किस ने बनाया था, ये कानून तो अखलेस यादब की सरकार ने बनाया ना, मायवती की सरकार ने बनाया ना, और इसमें कौन सा गहर संभाधाने काम है, कहा गया है कि सब को लगाना पड़ेगा, हिंदू को भी लगाना पड़ेगा, मुसल्मान को भी लगाना आर्टिकल 21 की बात करते हैं तो क्या कहता है कि इस देश में सब को बराबर का अधिकार है समान अधिकार है यदि ये बोट लगाना है तो हिंदूओं को भी बोट लगाना है मुसल्मान जिनकी जहां इक्षा होगी ये तो नहीं कहा जा रहा है कि आप मुसल्मान के हाने जा ये तो नहीं कहा जा रहा है कि आप जो है इसाई के हाने जा कहा जा रहा है कि ये दुकान के मालिक ये हैं इसमें कौन सा गलत बात है तराजनिती करने वाले राजनिती करते रहें भारती जन्ता पार्टी तो कानून का सम्मान करती है जो कानून बनाया है अगले स्यादव और माया बतीने हम उसी को लागू कर रहे हैं